Good afternoon to all. जैसे कि आपको पता है कि cuecard की जो Makkar IELTS speaking cuecard की पीडीएफ अभी तक नहीं आई, बट हमें जो भी क्यू कार्ड्स पता लग रहे हैं हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। सो, अगर किसी बच्चे को ये cuecard में प्रॉब्लम आ रही है तो वो ये cuecard का सैम्पल आंसर ज़रूर देखे। सो, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आज का cuecard है describe a village near of your hometown. कोई village जो आपके घर के पास हो। What is it, कौन सा है वो नाम बताना। वेयर इट इज़, कहाँ पे है। When you went there, कब गए वहाँ पे। डिस्क्राइब योर एक्सपीरियंस देयर, आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर करना। सो सैम्पल आंसर देखते हैं। Village is a great place to visit when you want some peace. जब आप कोई village एक ऐसी प्लेस है जहाँ पे आप शांति वगैरह चाहते हो। Today I would like to talk about a village named Hari Ke Pattan. The village is in north part and falls under the Beas city. तो आप अब मैं आपको बताना चाहता हूँ वो village जहाँ पे मैं गया, हरी के पत्तन, और जो ये village है वो नॉर्थ पार्ट में है और ब्यास सिटी के अंडर आता। I went there in my childhood with my parents. तो मैं अपने पेरेंट्स के साथ गया अपने बचपन में। And the last visit was in the April with my mother. तो लास्ट विजिट मेरा अप्रैल में था अपनी माँ के साथ। This village is almost 10 kilometre away from the place we currently lived in. तो ये जो village था वो 10 किलोमीटर दूरी पे है जहाँ पे मैं रह रहा हूँ। I was surprised to see the village. This village developed so much because of the efforts of the N R I of this village. मैं बहुत ज़्यादा अचंभित रह गया इस village को देख के, क्योंकि ये जो village था बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हो चुका, क्योंकि जो एन आर आई है इस village के उनके एफर्ट्स की वजह से। The local people of the village set up an N G O. तो जो लोकल पीपल आ उन्होंने ही अपनी जो एन जी ओ वो चलाई हुई है। There is a big sound proof community hall which can accommodate more than 500 people. यहाँ पे एक साउंड प्रूफ कम्युनिटी हॉल है जहाँ पे 500 से ज़्यादा लोग बैठ सकते हैं। There is a stadium and fish market which is globally recognise. तो यहाँ पे एक स्टेडियम भी बना हुआ है और फिश मार्केट भी है जो कि पूरे देश में, पूरी कंट्री में जानी जाती है। Street light, water heater and pumps, everything is solar. Street lights हो गई, वाटर हीटर हो गए, जो पंप वगैरह, हर चीज़ सोलर पे, धूप पे चलती है। People have smokeless chulhas and biogas plant in their homes. तो लोगों के घरों में स्मोकलेस चूल्हा जो धुआं वगैरह नहीं छोड़ता, बायोगैस प्लांट है। No wonder it is called energy village. तो बिना शक के इस village को एनर्जी village भी कहा जाता है। Besides that, the wetland and the lake were formed by constructing the headworks. तो इसके साथ साथ जो एक वेटलैंड है और लेक है वो बनाई गई है हेडवर्क्स की कंस्ट्रक्ट की वजह से, जो सतलुज रिवर के पास है उन्नीस सौ तिरवंजा में। This water is use for irrigation purpose. ये सिंचाई के लिए यूज किया जाता है, ये जो पानी निकलता है सतलुज नदी से। There is also rich biodiversity with several species of birds, turtles, snakes, amphibians, fishes and invertebrates is reportedly unique. तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे, अ, लाइक पशु पक्षी है, स्नेक्स हो गए जो पानी में जीव रहते हैं, फिशेज हो गए हैं, ये वाले सारे जो वहाँ पे पाए जाते हैं।
So I like the area very much and planning to go there, इसलिए मुझे ये एरिया बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं प्लान कर रहा हूँ जाने का। सो ये क्यू कार्ड I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो और इसी तरह और भी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज़ आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं।